हेलो फ्रेंड्स, कैलेंडर से संबंधित प्रश्नों की सीरीज के तीसरे और अंतिम पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इस क्लास में हम कैलेंडर से संबंधित बाकी अन्य तरह के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। टाइप फोर में प्रश्न इस प्रकार से पूछे जाते हैं, यदि नवंबर की पहली तारीख सोमवार को पड़ती है तो 25 नवंबर को कौन सा दिन होगा। देखिए, टाइप वन से टाइप थ्री तक के प्रश्नों को हम पिछली क्लासेस में हल कर चुके हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So welcome to you all in your own channel Tattoo Think Exam Thinkers. So let's begin with the solution. दोस्तों, क्लास में हमारे साथ अंत तक फिर से बने रहिएगा, क्योंकि अंत में हम लेटेस्ट टाइप के प्रश्न जो परीक्षा में और पूछे जाते हैं का हल सीखेंगे। तो टाइप फोर में पहला प्रश्न है, यदि नवंबर की पहली तारीख सोमवार को पड़ती है तो नवंबर 25 को जो है कौन सा दिन होगा। तो यहाँ पर देखिए हम मार्क कर रहे हैं कि एक तारीख को, जो पहली तारीख है नवंबर की, वह क्या है, दिन क्या है, सोमवार है। फिर उसके बाद सात दिनों के बाद देखिए अगला सोमवार का पड़ेगा आठ तारीख को पड़ेगा। फिर सात दिनों के बाद अगला सोमवार पंद्रह को, और इसी तरीके से बाईस को भी सोमवार पड़ेगा। तो इसके बाद देखिए हमें ज्ञात करना है कि 25 नवंबर को कौन सा दिन पड़ेगा। तो 22 तारीख के बाद देखिए दिन कौन से बनते हैं, बचते हैं, 23 है आपका, 24 है और 25 है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं फिगर से कि 22 तारीख को जो है सोमवार पड़ रहा है, तो 23 तारीख जो है वह मंगलवार को होगा, 24 जो है वह बुधवार को होगा और 25 जो है वो आपका बृहस्पतिवार को होगा। तो इस तरीके से 25 तारीख को जो है दिन होगा वह बृहस्पतिवार का होगा। दोस्तों, कैलेंडर सीरीज जो है हमारी इस क्लास में पूरी हो रही है, तो प्रैक्टिस के लिए practice set का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। तो टाइप फोर में दूसरा प्रश्न है, यदि किसी महीने में तीसरे सोमवार को सत्रह तारीख है तो बताइए कि इस महीने में वह कौन सा दिन है जो पांच बार आएगा। तो देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और थोड़ा सा चैलेंजिंग भी रहता है अपनी calculation को लेकर। तो देखिए यहाँ पर सत्रह तारीख को तीसरा सोमवार पड़ रहा है, तो अगर हम पहले सोमवार की गणना करें तो सत्रह तारीख को तीसरा सोमवार पड़ रहा है, तो उससे पहला जो सोमवार है वह सात दिन पहले दस तारीख को पड़ेगा और उससे पहला जो सोमवार है वह तीन तारीख को पड़ेगा सात दिन पहले। तो देखिए तीन तारीख को हमारा जो है सोमवार पड़ रहा है, तो दो तारीख को क्या होगा, हमारा रविवार होगा, और एक तारीख को जो है वह क्या होगा, हमारा शनिवार होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ जो है बहुत ध्यान रखनी है और वह यह है कि जो दिन आपके एक, दो और तीन तारीख को पड़ते हैं वह महीने में पांच बार आ सकते हैं, तो इनके पांच बार आने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। इसके साथ साथ हमें ये ध्यान रखना है कि यदि विकल्प में ऐसा दिन दिया हो जो एक तारीख को और तीन तारीख दोनों को ही पड़ रहा है। यहाँ पर एक हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि अगर कोई ऐसा दिन है जो एक तारीख और तीन तारीख दोनों को पड़ रहा है तो वहाँ पर हम प्रेफर करेंगे कि हम एक तारीख वाले दिन का चयन करेंगे। इसी तरीके से अगर हमें विकल्प में ऐसे दिन दिए हैं जो दो तारीख को और तीन तारीख को दोनों विकल्प अगर दिए हुए हैं तो हम इस स्थिति में दो तारीख वाले दिन का विकल्प का चयन करेंगे। उस स्थिति में दो तारीख वाला दिन जो है वह सही होगा। तो यहाँ पर इस चीज़ों को ध्यान रखना है। अब देखिए इसको आगे समझते हैं हम। तो सोमवार को जो है हमारा तीन तारीख पड़ रही है, रविवार जो है वह दो तारीख को पड़ रहा है और शनिवार जो है एक तारीख को पड़ रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि शनिवार जो है एक तारीख को पड़ रहा है, तो इस तरीके से अगर हम सात दिनों के क्रम में चलते हैं तो अगला शनिवार आठ तारीख को, फिर पंद्रह, फिर बाईस और उनतीस को। देखिए अभी हमारा महीना कंप्लीट नहीं हुआ है, तो यहाँ बहुत संभावना है कि शनिवार जो है वह पाँच बार हो सकता है। इसी तरीके से रविवार को हम देखें तो दो तारीख को रविवार पड़ रहा है, फिर अगला रविवार नौ तारीख को, फिर सोलह, फिर तेईस और तीस तारीख को। देखिए अभी महीना यहाँ हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो यहाँ रविवार के पाँच बार रिपीट होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। सोमवार की अगर हम बात करें तो तीन तारीख को सोमवार है, फिर अगला सोमवार दस तारीख को, फिर सत्रह, फिर चौबीस और फिर इकतीस। तो यहाँ पर देखिए महीना इकतीस का भी हो सकता है, तो सोमवार के भी पाँच बार महीने में होने की संभावना। तो इस तरीके से शनिवार, रविवार और सोमवार ये तीनों ही पाँच बार आ सकते हैं। पर इस नियम का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है कि जब एक और तीन तारीख के दिन जो है हमें दिए हों तो हमें एक का चयन करना है, और दो और तीन तारीख के दिन अगर हमें विकल्प में दिए हैं तो हमें दो तारीख के विकल्प का चयन करना है। टाइप फाइव में पहला प्रश्न है कि यदि किसी माह का तीसरा दिन सोमवार है तो उस माह के इक्कीसवीं तारीख से पांचवा दिन कौन सा होगा। तो इस तरह के प्रश्न जो हैं इसमें हमें भाषा का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ता है, तो जिसके लिए कुछ नियम हैं, इनको हम समझते हैं कि नियम क्या है कि ए से पांचवा दिन क्या होगा। तो ए से पांचवा दिन का मतलब है ए यहाँ पर क्या कर रहा है, वह दिनों को रिप्रेजेंट कर रहा है जो सोमवार, मंगलवार, बुधवार से लेकर रविवार तक कुछ भी हो सकता है। तो ए से पांचवा दिन हमें ज्ञात करना है, तो ए से पांचवा दिन क्या होगा, रिजल्टेंट जो डे होंगे वह ए प्लस फोर हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि जब हम ए से काउंट कर रहे हैं तो ए को जैसे हमने पहला मान लिया, बी उसके बाद आता है तो ये दूसरा होगा, सी जो है वह तीसरा होगा, डी जो है वह चौथा होगा दिन, और ई जो है वह पांचवा दिन होगा। तो अल्टीमेटली जो है हम किस तर, इस तरीके से ए से केवल हम चार दिन बढ़े हैं, क्योंकि ए से हम काउंट कर रहे हैं तो ए से पांचवा दिन क्या होगा, ई होगा। तो वास्तव में हम चार दिन बढ़े हैं, तो प्रभावी दिन जो है वो ए प्लस फोर रहते हैं। इसी तरीके से हम ए से पाँच दिन बाद की बात करें तो यहाँ पर हम ए को काउंट नहीं करेंगे, ए से अगले दिन के बाद से हम काउंट करेंगे। तो इसलिए जो रिजल्टेंट डेज होते हैं, प्रभावी दिन होते हैं, वह क्या होते हैं, ए प्लस फाइव हो जाता है। और तीसरा है कि ए के पाँच दिन बाद, ए के भी पाँच दिन बाद, तो यहाँ पर जो प्रभावी दिन आएंगे इस तरीके से क्या हुआ, ए प्लस सिक्स हो जाते हैं।
और ए से पाँच दिन पहले में क्या आता है कि ए से हम सीधे सीधे पाँच दिन हम घटा देते हैं। तो ये नियम है जिसके आधार पर इस तरह के प्रश्नों को हल किया जाता है। तो देखिए प्रश्न का हल देखते हैं। प्रश्न के अनुसार जो है तीन तारीख को हमारा सोमवार पड़ रहा है। उसके बाद क्या करना है, उस माह के इक्कीसवीं तारीख से पांचवा दिन ज्ञात करना है। तो यहाँ पर नियम क्या है हमारा, ए से पांचवा दिन। तो ए से पांचवा दिन में क्या होता है कि ए प्लस फोर हो जाता है रिजल्ट। तो यहाँ पर जो है हमें इक्कीसवीं तारीख से पांचवा दिन जो है वह क्या होगा, तो यहाँ पर हम दिन बढ़ेंगे तो 21 में हम पाँच की बजाय हम चार दिन जोड़ेंगे तो वह क्या आ जाएगी, 25 तारीख आ जाएगी। तो तीन तारीख को हमारा सोमवार पड़ रहा है, तो इस तरीके से हम देखते हैं कि तीन में अगर हम सेवन के मल्टीपल्स में चाहें तो तीन बार जो मल्टीपल है वो ट्वेंटी वन हुआ, तो three plus twenty one twenty four हो जाएगा। तो पहला सोमवार जो है वह क्या पड़ रहा है, तीन को पड़ रहा है, तो चौबीस तारीख को भी क्या होगा, सोमवार ही होगा। और हमें दिन ज्ञात करना है कि पच्चीसवीं तारीख को कौन सा दिन होगा, तो पच्चीस तारीख को क्या हो जाएगा, चौबीस तारीख को सोमवार है तो पच्चीस तारीख को क्या हो जाएगा, मंगलवार हो जाएगा। इस तरीके से, तो इस तरीके से हम गणना करते हैं जिसमें शब्दों का विशेष रूप से ध्यान रखना। चलिए दूसरा उदाहरण देखते हैं। दूसरा उदाहरण कह रहा है कि यदि किसी महीने की ग्यारह तारीख सोमवार के दो दिन बाद पड़ती है, यहाँ पर शब्दों को ध्यान रखना है, के दो दिन बाद पड़ती है, तो उसी महीने की सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा। तो यहाँ पर देखिए यह नियम क्या है कि ए के पाँच दिन बाद का नियम है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए प्लस जो रिजल्टेंट डेज होते हैं हमारे वो ए प्लस सिक्स हो जाते हैं। तो यहाँ सोमवार के दो दिन बाद का दिन क्या पड़ रहा है, तो देखिए सोमवार है, अब के दो दिन बाद पूछा है तो हम यहाँ पर जो प्रभावी दिन हो जाएंगे सोमवार में हम तीन दिन जोड़ेंगे। तो सोमवार में तीन दिन हम जोड़ते हैं तो हमें दिन मिलता है बृहस्पतिवार मिलता है। तो इसका मतलब है कि ग्यारह तारीख को हमारा कौन सा दिन पड़ रहा है, बृहस्पतिवार पड़ रहा है। अब सेवन के मल्टीपल्स में हम जाएं तो अगला जो सोमवार को बृहस्पतिवार जो पड़ेगा, अगला बृहस्पतिवार, वह 11 प्लस फोर्टीन ट्वेंटी फाइव तारीख को, 25 तारीख को क्या होगा, बृहस्पतिवार होगा। 11 तारीख को बृहस्पतिवार है तो 11 प्लस फोर्टीन, तो 25 तारीख को क्या होगा, वह भी बृहस्पतिवार होगा। यहाँ पर हमने सेवन के मल्टीपल्स में डेज लिए हैं तो वह क्या हो जाएगा, 25 तारीख को भी अब हमारा बृहस्पतिवार होगा। और हमें दिन क्या ज्ञात करना है कि 27 तारीख को कौन सा दिन होगा। तो देखिए 27 तारीख को दिन क्या होगा, बृहस्पतिवार में दो दिन हम आगे बढ़ जाएंगे तो शनिवार होगा। तो इस तरीके से 27 तारीख को क्या पड़ रहा है, शनिवार पड़ रहा है।
टाइप सिक्स में पहला प्रश्न है कि यदि किसी वर्ष जो लीप वर्ष ना हो का पहला दिन शुक्रवार हो तो उस वर्ष का अंतिम दिन कौन सा होगा। तो हम जानते हैं, देखिए साधारण वर्ष में जो वर्ष का पहला दिन होता है और अंतिम दिन होता है वह क्या होता है, समान दिन को पढ़ते हैं। तो एक जनवरी को हमारा क्या पड़ रहा है, शुक्रवार पड़ रहा है प्रश्न के अनुसार, तो इकतीस दिसंबर को भी क्या होगा, शुक्रवार ही होगा। दूसरा प्रश्न देखते हैं कि महेश का जन्म 10 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को बुधवार के दिन हुआ है। आने वाले वर्षों में किस वर्ष उसकी वर्षगांठ बृहस्पतिवार के दिन होगी। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ें बहुत ध्यान रखनी है विशेष रूप से। एक तो क्या है, साधारण वर्ष। साधारण वर्ष में दिनों की संख्या होती है एक और लीप वर्ष में अतिरिक्त दिनों की संख्या होती है दो। तो यहाँ पर इस आधार पे हम गणना करेंगे तो 10 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को जो दिन पड़ रहा है वह क्या है, बुधवार है। अब हम जानते हैं कि उन्नीस सौ छियानवे जो है वह क्या है, एक लीप ईयर है। तो यहाँ पर अतिरिक्त दिनों की संख्या इसमें क्या होगी, दो होगी। तो इस क्रम में हम आगे बढ़ते हैं तो 10 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को हम देखेंगे तो दिन पड़ेगा वह क्या होगा, शुक्रवार होगा, क्योंकि लीप ईयर में अतिरिक्त दिनों की संख्या दो है। अब 10 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को हमारा जो दिन है वह क्या है, बुधवार है। तो 10 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को दो अतिरिक्त दिन बढ़ जाने की वजह से जो दिन पड़ेगा वह क्या पड़ेगा, शुक्रवार पड़ेगा, बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार। अब आगे हम बढ़ते हैं इस क्रम में, तो उन्नीस सौ सत्तानवे को अगर हम देखें तो उन्नीस सौ सत्तानवे एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक होगी। तो 10 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को एक अतिरिक्त दिन बढ़ने की वजह से शुक्रवार के बाद क्या होगा, अगला दिन आएगा शनिवार आ जाएगा। इसे आप चित्र से भी समझ सकते हैं कि शुक्रवार के बाद सीधे अगला दिन जो है एक अतिरिक्त दिन बढ़ने की वजह से शनिवार होगा। इसी क्रम में हम आगे देखते हैं कि 10 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को क्या होगा। अब उन्नीस सौ अट्ठानवे जो है वह फिर एक क्या है, एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक होगी। तो 10 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को दिन क्या होगा, शनिवार के बाद एक दिन बढ़ जाएगा तो रविवार हो जाएगा। अब उन्नीस सौ निन्यानवे जो है वह भी एक साधारण वर्ष है, तो अगले वर्ष जो हम देखेंगे 10 जनवरी सन 2000 को जो दिन होगा वह क्या होगा, रविवार के बाद एक दिन आगे बढ़ जाएगा तो वह सोमवार पड़ रहा होगा। तो 10 जनवरी सन 2000 को सोमवार है। अब वर्ष 2000 जो है वह क्या है, एक लीप वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, दो होगी। तो 10 जनवरी सन 2001 को जो दिन पड़ेगा वह क्या होगा, दो अतिरिक्त दिन बढ़ने की वजह से सोमवार, मंगलवार, बुधवार पड़ेगा। अब सन 2001 की बात करें तो सन 2001 जो है एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक होगी। तो 10 जनवरी सन 2002 को हम देखेंगे तो बुधवार के बाद एक बृहस्पतिवार पड़ जाएगा। तो बृहस्पतिवार जो है इसी क्रम में कब पड़ रहा है, 10 जनवरी 2002 को पड़ रहा है। तो सही विकल्प है हमारा 10 जनवरी सन 2002 को जो है महेश की जन्मदिन की वर्षगांठ होगी। तो अब हम पहुँच गए हैं लेटेस्ट टाइप के प्रश्नों में जो आजकल परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है कि सन उन्नीस सौ तिरानवे के कैलेंडर का दोबारा कब प्रयोग किया गया होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना, हमने सबसे पहले जो भी हमें वर्ष दिया है वह हमें ज्ञात कर लेना है कि वह साधारण वर्ष है या जो है लीप ईयर है। तो साधारण वर्ष के कैलेंडर का प्रयोग साधारण वर्ष के समय ही हो सकता है और लीप वर्ष के कैलेंडर का प्रयोग लीप वर्ष में ही होता है। तो उन्नीस सौ तिरानवे एक साधारण वर्ष है, तो उन्नीस सौ तिरानवे का कैलेंडर उस साधारण वर्ष के लिए पुनः प्रयुक्त हो सकता है जिसका प्रथम दिन और अंतिम दिन वही हो जो सन उन्नीस सौ तिरानवे का हो। तो यहाँ पर हम एक कल्पना कर ले रहे हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे का प्रथम दिन हमने मान लिया रविवार मान लिया, अतः इसका अंतिम दिन भी क्या होगा, रविवार होगा। तो इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम एक चार्ट बना लेते हैं। हमने यहाँ वर्ष लिख लिए हैं, उसके बाद हमने प्रथम दिन लिखा है और अंतिम दिन लिखा है। तो देखिए उन्नीस सौ तिरानवे का प्रथम दिन हमने क्या माना है, रविवार माना है, तो इसका अंतिम दिन भी क्या होगा, रविवार होगा। अब इसके बाद देखिए उन्नीस सौ चौरानवे का जो प्रथम दिन होगा, रविवार के बाद क्या हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। तो इसका चूंकि उन्नीस सौ चौरानवे भी एक साधारण वर्ष है तो इसका अंतिम दिन भी क्या होगा, सोमवार ही होगा। उसके बाद हम उन्नीस सौ पचानवे पहुंचते हैं तो उन्नीस सौ पचानवे का पहला दिन क्या होगा, सोमवार के बाद मंगलवार पड़ेगा। अब चूंकि उन्नीस सौ पचानवे भी एक साधारण वर्ष है तो इसका अंतिम दिन जो है वह भी एक मंगलवार होगा। इसके बाद हम उन्नीस सौ छियानवे पे बढ़ते हैं तो उन्नीस सौ छियानवे का पहला दिन जो है मंगलवार के बाद बुधवार होगा। अब इसका अंतिम दिन क्या होगा, चूंकि उन्नीस सौ छियानवे एक लीप ईयर है तो इसका अंतिम दिन एक बढ़ जाएगा, तो बुधवार के बाद क्या होगा, बृहस्पतिवार होगा, ना कि बुधवार होगा। यहाँ पर इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखना है लीप वर्षों के लिए। अब आगे हम बढ़ते हैं तो उन्नीस सौ सत्तानवे की अगर हम बात करें तो बृहस्पतिवार के बाद उन्नीस सौ सत्तानवे का पहला दिन जो होगा वह क्या होगा, शुक्रवार होगा। अब चूंकि उन्नीस सौ सत्तानवे पुनः एक साधारण वर्ष है तो इसका अंतिम दिन भी क्या होगा, शुक्रवार ही होगा। अब उन्नीस सौ अट्ठानवे की तरफ बढ़ते हैं हम तो उन्नीस सौ अट्ठानवे का पहला दिन शुक्रवार के बाद क्या होगा, शनिवार होगा। अब चूंकि उन्नीस सौ अट्ठानवे पुनः एक साधारण वर्ष है तो इसका अंतिम दिन क्या होगा, शनिवार ही होगा। अब फिर आगे बढ़ते हैं हम उन्नीस सौ निन्यानवे की बात करते हैं तो उन्नीस सौ निन्यानवे का पहला दिन जो है वह क्या होगा, रविवार होगा। अब चूंकि उन्नीस सौ निन्यानवे पुनः एक साधारण वर्ष है तो इसका अंतिम दिन भी क्या होगा, रविवार होगा। तो हम देखते हैं यहाँ पर उन्नीस सौ तिरानवे के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में वो क्रम आ रहा है कि प्रथम और अंतिम दिन क्या है, रविवार ही है। तो इसका मतलब है उन्नीस सौ तिरानवे के कैलेंडर का हम पुनः प्रयोग किस वर्ष में कर सकते हैं, उन्नीस सौ निन्यानवे में हम कर सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, सन उन्नीस सौ के कैलेंडर का दोबारा कब प्रयोग किया जा सकता है। तो इस प्रश्न को हम क्या करेंगे, दूसरी विधि से हल करेंगे और वह विधि क्या स्टेट करती है कि जो भी वर्ष हमें दिया होता है उससे प्रारंभ करके हम क्या करते हैं, जिस वर्ष तक अतिरिक्त दिनों की संख्या आठ और पंद्रह या इसी क्रम में आगे हो वह हम ज्ञात कर लेते हैं। तो अतिरिक्त दिनों की संख्या ज्ञात करते हैं और जिस वर्ष में अतिरिक्त दिन आठ या पंद्रह या इसी के मल्टीपल में आगे इसी क्रम में आ जाए तो वह वर्ष क्या होता है, उस वर्ष में हम कैलेंडर का दोबारा प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि वह अतिरिक्त वर्ष है, अगर दिया गया वर्ष जो है वह एक साधारण वर्ष है तो अतिरिक्त दिनों की संख्या जहाँ आठ या पंद्रह हो रही है वह वर्ष भी क्या होना चाहिए, एक साधारण वर्ष ही होना चाहिए। और अगर वह लीप ईयर है तो वह लीप ईयर होना चाहिए। तो इसको समझते हैं। तो इसमें करते क्या है, हम वर्ष को लिख लेते हैं और फिर अतिरिक्त दिनों का एक कॉलम बना लेते हैं और उसके बाद कुल अतिरिक्त दिनों की संख्या हम ज्ञात कर लेते हैं। तो हम देख रहे हैं कि उन्नीस सौ सत्तानवे जो है वह एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक होगी। तो कुल अतिरिक्त दिन हो जाएंगे हमारे पास एक। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, उन्नीस सौ अट्ठानवे में देखते हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे पुनः एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिन की संख्या क्या होगी, एक। तो कुल अतिरिक्त दिन क्या हो जाएंगे, वन प्लस वन टू हो जाएंगे। इसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे की बात करें हम तो उन्नीस सौ निन्यानवे पुनः एक जो है साधारण वर्ष है, तो अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक हो जाएगी। और कुल अतिरिक्त दिन है टू प्लस वन क्या हो जाएंगे, थ्री हो जाएंगे। इसके बाद सन दो हज़ार पे हम मूव करें तो यह एक लीप ईयर्स है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, दो होगी। तो कुल जो अतिरिक्त दिन हो गए वह क्या हो गए, टू प्लस थ्री फाइव हो गए। उसके बाद सन दो हज़ार एक एक साधारण वर्ष है, तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या होगी, एक होगी। तो कुल अतिरिक्त दिन हो जाएंगे वन प्लस फाइव सिक्स हो जाएंगे। फिर सन दो हज़ार दो की हम बात करें तो सन दो हज़ार दो पुनः एक क्या है, साधारण वर्ष है, अतिरिक्त दिन की संख्या एक होगी, तो कुल अतिरिक्त दिन कितने हो गए, सिक्स प्लस वन सेवन हो गए। इसके बाद दो हज़ार तीन की हम बात करें, यह एक साधारण वर्ष है, अतिरिक्त दिन एक, कुल अतिरिक्त दिन आठ हो गए। तो हम देख रहे हैं कि उन्नीस सौ सत्तानवे से चलकर जब हम दो हज़ार तीन पर पहुंच रहे हैं तो अतिरिक्त दिनों की संख्या क्या हो रही है, एक से आठ हो गई। तो इसका मतलब है उन्नीस सौ सत्तानवे के कैलेंडर का हम, चूँकि उन्नीस सौ सत्तानवे एक साधारण वर्ष है और दो हज़ार तीन जो है वह भी एक साधारण वर्ष है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे के कैलेंडर का प्रयोग हम क्या कर सकते हैं, दो हज़ार तीन में हम इसका पुनः प्रयोग कर सकते हैं।